तो हेलो फ्रेंड्स, mera name he Vikas, Vikas experiment YouTube channel में आपका स्वागत है। तो जैसा कि हम बहुत सी वीडियो में देखते हैं कि गोबर से बल्ब जलाए तो कैसा सकता है, यहाँ भी एक फैक्ट्री। तो आज वीडियो में आपको ये प्रूफ करके दिखाने वाला वीडियो पूरा जरूर देखते रहे। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये दो गिलास ले लिए और उसके बाद आप देख सकते हैं कि मैंने इस थैली में ये गोबर ले लिया है। तो आप देख सकते हैं कि ये गोबर है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस थैली में इस गोबर को ले लिया और उसके बाद में इसको इस गिलास में भर दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस गोबर को इन दोनों गिलासों में भर दिया है और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसमें पानी डाल रहा हूँ। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है और उसके बाद हमें चाहिए होगा ये सेल। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस एक सेल के दो टुकड़े कर लिए और उसके बाद हमें इसमें से इस इलेक्ट्रोड और इस जिंक को निकाल लेना है। तो मैं इस जिंक और इस इलेक्ट्रोड को निकाल लेता हूँ। तो मैं इसे काट कर निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें से इस इलेक्ट्रोड और इस जिंक को निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसके ये दो दो टुकड़े कर लिए हैं और उसके बाद मैं इसे इसमें लगाऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने वायर के टुकड़े ले लिए हैं और उसके बाद हमें इस वायर को लेना है और उसके बाद इस जिंक के ऊपर इसे लगा देना है। तो मैं इस जिंक के ऊपर इसे लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं इस वायर को इस जिंक पे लगा रहा हूँ और उसके बाद हमें इस वायर के दूसरी तरफ इस इलेक्ट्रोड को लगा देना है। तो मैं इस इलेक्ट्रोड को इसके ऊपर लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं इस इलेक्ट्रोड को इसके ऊपर लगा रहा हूँ और उसके बाद हमें इस इलेक्ट्रोड को लेना है और उसके बाद इस दूसरे वायर को इसके ऊपर लगा देना है और उसके बाद इस वायर को हमें इस जिंक पर लगा देना है। तो मैं इस जिंक पर इस वायर को लगा रहा हूँ। उसके बाद मैं इन्हें इन गिलासों में लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं इस जिंक की पत्ती को इसमें लगा रहा हूँ और उसके बाद इस दूसरे वाले इलेक्ट्रोड को मैं इस दूसरे वाले गिलास में लगा देता हूँ और उसके बाद हमें जहाँ पर इलेक्ट्रोड लगाए वहाँ पर हमें इस जिंक की पत्ती को लगा देना है। तो मैं इसे इस तरह से लगा रहा हूँ और उसके बाद मैं इस दूसरे गिलास में इस इलेक्ट्रोड को लगा देता हूँ। तो मैंने इन सभी को इसमें लगा दिया है और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये हमारी ये आउटपुट वायर है। तो मैं इन वायरों को अच्छी तरीके से लगा देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने इन वायरों को अच्छी तरीके से लगा दिया और इसके बाद हमारी ये आउटपुट वायर है। तो मैं इस पर बल्ब लगा कर आपको दिखाता हूँ। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो मैं इन वायरों को इस पर लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि हमारा ये बल्ब जल रहा है। तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से जल रहा है, क्या इसमें सच में कोई इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा बन रही है, तो मैं आपको बता दूंगा। तो इसलिए वीडियो में मेरे साथ। तो आप देख सकते हैं हमारे ये बल्ब जल रहा है। तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से जलता है। तो हमारा ये बल्ब बहुत ही अच्छे तरीके से जल रहा है। तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से जल रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से जल रहा है।
तो आप देख सकते हैं कि इसमें से इस तरह से वायर को निकाला जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें गिलास में कितनी सफाई से इस तरह से वायर निकाला जाता है और भी यूट्यूबर आपको इसी तरह से बता देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें से इस तरह से वायर को निकाला जाता है और भी यूट्यूबर आपको इसी तरह से बता देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें इसी तरह से वायर को निकाला जाता है। तो इस तरह की कोई भी free energy नहीं होती, आप इस तरह की झंझट में बिल्कुल ही ना पड़े। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पर जरूर प्रेस करें, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग और इलेक्ट्रॉनिक वीडियो लाता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।